पांचपावली थाना अंतर्गत शादी का झांसा देकर चार साल तक युवती से बलात्कार करने का मामला सामने आया है। पहले तो पुलिस ने धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया था, उसकी 24 घंटे बाद बलात्कार का मामला भी दर्ज कर आरोपी बाबा बुद्ध जी नगर निवासी अशफाक अमीन अंसारी को गिरफ्तार कर लिया।
शादी का झांसा देकर चार साल तक युवती से बलात्कार करने का मामला सामने आया है। पांचपावली पुलिस ने पीड़ित की शिकायत पर पहले धोखाधड़ी का और उसके 24 घंटे के बाद बलात्कार का मामला दर्ज किया है। पुलिस की इस भूमिका से पीड़िता और उसके परिजन भी अवाक हैं। आरोपी अशफाक अमीन अंसारी बाबा बुद्धाजी नगर बताया जा रहा है। पीड़ित 27 वर्षीय युवती पांचपावली थाना परिसर में रहती है। युवती की शिकायत के अनुसार उसकी 2018 में अशफाक से पहचान हुई। अशफाक कपड़े सिलाई का कारखाना चलाता है। उसने शादी का झांसा देकर शारीरिक संबंध बनाए। युवती की शादी के लिए तकादा करने पर अशफाक टाल मटोल रवैया अपनाने लगा। अप्रैल में पीड़िता को अशफाक की शादी तय होने का पता चला। अशफाक ने शादी तय होने की बात पहले तो झूठी बताई। उसके बाद अशफाक की शादी का कार्ड देखने के बाद पीड़िता ने पांचपावली थाने में इस मामले में शिकायत दर्ज करवाई।
निकाह निकाहनामा हा खोटा तयार केला असं तिच्या फिर्यादीवरून बावीस सात दोन हजार बावीसला पोलीस स्टेशन पाचपावली येथे गुन्हा दाखल करण्यात आलेला आहे. येथे पुढील आमच्या सदरच्या सदर गुन्ह्याचा तपास पोलीस उपनिरीक्षक पी एस आय डोंगरे साहेब हे करत आहेत. तपासामध्ये जे काही निष्प तपासामध्ये ते पुढे निष्पन्न करण्यात येईल. त्याच्यामध्ये चारशे वीस चारशे सतरा पाचशे सहा भादवीप्रमाणे गुन्हा दाखल करण्यात आलेला आहे. त्यामध्ये त्यांनी निकाहनामा खोटा तयार केल्याच्या ते पीडिता सांगत आहे. त्याप्रमाणे गुन्ह्याचा तपास सुरू आहे. पुढील आणखी काही निष्पन्न झाल्यास त्यामध्ये तशाप्रमाणे गुन्हा तपास करण्यात येईल.
गौरतलब रहे कि पहले तो पुलिस और अशफाक के रवैये से त्रस्त होकर पीड़िता ने फिनाइल पीकर खुदकुशी का भी प्रयास किया था। इसके बाद पुलिस हरकत में आई, ऐसा आरोप पीड़िता ने लगाया है।
महिला सेल में जब मैं गई तो वहाँ पे क्या बोलते मेरे सपोर्ट में किसी ने बात नहीं की। सारी क्या बोलते लड़के के सपोर्ट में बात हो रही थी क्योंकि लड़का फर्स्ट टाइम आया था, उसने मुझे रखने के लिए बोला था और उसके बाद से लड़के का बाप आने लगा, लड़के को घर के अंदर छुपा के रख दिया और लड़के का बाप आने लगा। और जब लड़के को जो भरोसा सेल वालों ने बुलाए, जब लड़का आया तो लड़के के बाप ने ज़ोर ज़बरदस्ती किया कि मैं भी साथ में जाऊँगा, लड़का मेरा अकेला नहीं जाएगा। जब मैंने बोली कि नहीं, काउंसलिंग सिर्फ लड़के और लड़की के बीच में होती है, तो वो मेरे पे चढ़ने लगा। उन लोगों ने मेरे को गाली गलौज करने लगे, लड़का और लड़के का बाप गाली गलौज करने लगा, मुझको मारने के लिए चढ़े तो मैंने भी अपने बचाव में उसकी कॉलर पकड़ी। तो मैडम लोग ने मेरा साथ ना देते हुए उनका ही साथ दिया, उल्टा मेरा फ़ोन वगैरह छीन छान के मुझे डराए धमकाए।
फिलहाल 24 घंटे के भीतर ही पुलिस ने अशफाक के खिलाफ बलात्कार का मामला दर्ज कर उसे गिरफ्तार कर जांच शुरू कर दी है।
INBCN News के लिए कैमरा पर्सन अखिलेश भरद्वाज के साथ रूपा पंडित की रिपोर्ट।